Hello friends, this is Rahul. Welcome back to cad stylers SolidWorks tutorial series. So friends, आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस स्क्रू ड्राइवर के, जिसको हम बोलते हैं slotted screw driver. Last time हमने बनाया था क्रॉस स्लॉटेड screw driver, जो कि इस तरह से दिखता था। सो, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप इस वीडियो को देख सकते हैं और क्रॉस स्लॉटेड screw driver को बना सकते हैं। ठीक है, सो आज जो हम बनाएंगे वो स्लॉटेड screw driver बनाएंगे, जिसकी ड्राइंग हमारे पास इस तरह से दे रखी है। सो, यहाँ से हम बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हैंडल बनाएंगे, उसके बाद हम इसका ब्लेड और शाफ्ट बनाएंगे और उसके बाद उसको असेंबल करेंगे। सो, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जो भी इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे। ठीक है, सो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। न्यू फाइल ओपन कर लेंगे, फ्रंट प्लेन पे वर्क करेंगे। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमारे पास क्या लेंथ दे रखी है, 102, और यहाँ से ये लेंथ दे रखी है। टोटल डाया इसका है 125, सॉरी 25। सो 25 का हाफ ले लेंगे, देन यहाँ से 6.5 और देन यहाँ से 8 और देन इसको ज्वाइन कर देंगे। और ये फिलेट, ये वाला रेडियस और यहाँ पे ये जो फिलेट है ये लगाने के बाद इसको हाफ बना के रिवॉल्व कर लेंगे। ठीक है, सो इसको बना लेते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हमारे पास ये चीज आ रही है, तो यहाँ पे हमारे पास कितनी डायमेंशन दे रखी है, 102, इसकी कितनी दे रखी है 25 डिवाइडेड बाय 2, और यहाँ से इसकी कितनी दे रखी है 6.5। सो यहाँ से एक लेंथ और लेंगे जिसकी डायमेंशन हमारे पास कितनी दे रखी है 18, और यहाँ से एक लेंथ और लेंगे जिसको यहाँ से यहाँ तक ज्वाइन कर देंगे। क्लियर है। अब यहाँ से यहाँ तक आर्क लगाएंगे तो आपको पता है आर्क का रेडियस कितना दे रखे है हमारे पास 10 mm का, तो यहाँ से रेडियस ले लेंगे 10 और इसको हम ट्रिम कर देंगे इस तरह से। क्लियर है। नो यहाँ पे हमारे पास 1.5, 1.5, 1.5 और यहाँ से हमारे पास 6.5 की फिलेट दे रखी है। तो यहाँ से हम फिलेट ले लेंगे सबसे पहले 6.5 की इस कॉर्नर पे, देन 1.5 तीनों एजेस पे।
ये चीज ना। इसके बाद अभी हमें क्या करना है, अब ये जो हमारे पास ब्लेड आ रहा है इसको इंसर्ट करने के लिए हमें यहाँ पे होल करना पड़ेगा। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे डिस्टेंस कितना दे रखा है 50, यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस कितना दे रखा है 50। और जो ये आपके पास टेपर आ रहा है इसका डिस्टेंस यहाँ पे दे रखा है थ्री एम एम। क्लियर है? तो और उसका डाया टोटल कितना है 5। तो यहाँ से यहाँ तक ये चीज बना लेंगे। सो यहाँ से हम लेंथ ले लेंगे और यहाँ से ये टेपर क्रिएट कर लेंगे। तो इसकी जो लेंथ आ रही है वो कितनी आ रही है 50 आ रही है। और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना आ रहा है थ्री एम एम। क्लियर है? और यहाँ से यहाँ तक टोटल कितना है 5 है, हाफ कितना हो जाएगा 2.5। और इसको हम यहाँ से क्या कर देंगे, ट्रिम कर देंगे। तो इस तरह से ये सारा रिवॉल्व हो जाएगा अभी। सो हाफ रिवॉल्व कर देंगे ये चीज। क्लियर है? सो इसको अगर मैं वायर फ्रेम में चेक करूं तो आप देख सकते हो, ये देखिए हमारे पास ये जो होल है ये भी क्रिएट हो गया। सो अब क्या करेंगे, अब देखिए यहाँ से हमें ये कट लगाने हैं। तो रेडियस हमारे पास 6 का दे रखा है और सेंटर से डिस्टेंस 17 का दे रखा है। तो फ्रंट प्लेन पे चले जाएंगे, स्केच क्रिएट कर लेंगे और यहाँ से एक सर्कल ले लेंगे। कितना डिस्टेंस दे रखा है, रे-, रेडियस 6 का और डाया 12 का आ जाएगा। और सेंटर से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस आएगा वो कितना आएगा 17। सो इस तरह से ये आ जाएगा। क्लियर है? सो इसको अब सर्कुलर पैटर्न कर देंगे। सिलेक्ट द ऑब्जेक्ट, आइटम्स कितनी आएंगी 6 आएंगी। ओके कर दीजिए, क्लोज कर दीजिए और यहाँ से ये कट हो जाएगा अभी। Sketch, extrude cut, through all, okay. So इस तरह से हमारे पास ये हैंडल बन जाएगा। और हैंडल पे भी हम क्या करेंगे, एक लॉक बनाने के लिए कट लगाएंगे और जिसकी डायमेंशंस हमारे पास यहाँ पे दे रखी है। सो टोटल डिस्टेंस हमारे पास 12 है, विड्थ हमारे पास 2 है और यहाँ से डिस्टेंस कितना दे रखा है 4 का, और रेडियस कितना आ रहा है कॉर्नर पे 0.5 का। यहाँ से इस चीज को भी बना लेंगे, फ्रंट प्लेन पे ही रहेंगे। और यहाँ से हम ये एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लेते हैं। विड्थ कितनी आ रही है 2 एम एम की, हाइट कितनी आ रही है हमारे पास 12 एम एम की। सेंटर पे एक लाइन लेंगे और इसको सिमेट्रिक कर देंगे, कंट्रोल प्रेस करेंगे।
सिमेट्रिक कर देंगे इस तरह से। और कॉर्नर पे हमारे पास फिलेट कितनी आ रही है, 0.5 की। सो कॉर्नर पे फिलेट आ जाएगी इस तरह से। ओके, सो इस तरह से हमारे पास ये एक लॉक के लिए हमें ग्रूव काटना है। सो यहाँ से अब हम कर लेंगे कटिंग और मिड प्लेन से कटिंग करेंगे दो एम एम की ओनली, या 1.5 की भी कटिंग कर सकते हो। So it's up to you, ठीक है। सो मैंने 1.5 की कटिंग कर ली है। सो इस तरह से हमारे पास ये क्रिएट हो जाएगा और इसको हम सेक्शन प्लेन पे भी देख सकते हैं हमारा कटिंग हुआ है कि नहीं हुआ। ये देखिए, ये हमारे पास सेक्शन आ चुका है। सो इस तरह से ना इसमें मटेरियल या इसकी अपीयरेंस को चेंज कर देते हैं हम। यहाँ पे हम कलर रख लेते हैं ग्रीन इस तरह से, और इस ऑब्जेक्ट को हम सेव कर लेंगे डेस्कटॉप पे। सो हैंडल है हमारा handle of slotted screwdriver. So ये हमारे पास हो गया। न्यू फाइल ओपन करेंगे और इसकी शाफ्ट या फिर ब्लेड को बनाएंगे अभी। सो ब्लेड की जो हमारे पास डायमेंशन है कितनी दे रखी है, देखिए यहाँ से यहाँ तक 50 है और 50 प्लस 73 टोटल दे रखा है। तो 50 प्लस 73 कितना होगा टोटल, 123। और 123 से मैं 32 एम एम माइनस रखूंगा बिकॉज ये मेरा रिवॉल्व नहीं होगा, ये मेरा लॉफ्ट से बनेगा। तो इसको एंड तक देखते रहिएगा ये ये जो पेन है आपका किस तरह से बनेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको रिवॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ से हम बनाएंगे इस तरह से। सो टोटल डिस्टेंस हमारे पास कितना है, 123 से 32 माइनस कर लेंगे। अगर आप कैलकुलेट कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं कर सकते तो यहाँ पे फॉर्मूलाज भी लिख सकते हैं। सो डाया कितना है, 5, हाफ ले लेंगे 2.5, और इसको मैं इसके साथ एक प्लेन पे रख लेता हूँ और इसका डिस्टेंस हमारे पास कितना आ जाएगा, 3 का, जैसे हमने पिछला बनाया था। तो इन दोनों की हाइट जो हमारे पास वो सेम हो जाएगी, लेंथ हमारे पास सेम हो जाएगी, और इस तरह से इसको हम क्या कर लेंगे, एक्सटेंड कर लेंगे और ये हमारे पास क्लोज हो जाएगा।
सो इसको रिवॉल्व कर लेंगे हम सबसे पहले ये चीज। नाउ इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, ये पेन बनाने के लिए हमें दो प्लेन चाहिए। एक तो एक प्लेन चाहिए हमें 32 mm पे और एक प्लेन चाहिए माइनस ट्वेल्व, मतलब यहाँ से 20 पे और उसके बाद 32 पे, ठीक है। सो यहाँ से हम रेफरेंस प्लेन लेंगे एक, इस प्लेन से, इसका डिस्टेंस हमारे पास सबसे पहले कितना आ जाएगा 20 का, और देन इसी प्लेन से हम एक और प्लेन लेंगे जिसका डिस्टेंस कितना हो जाएगा 32 का। क्लियर है, ये दो प्लेन हो गए। अब इन दोनों प्लेन्स में मुझे स्केच क्रिएट करना है। अब स्केच क्या क्रिएट करना है, देखिए हाइट मेरे पास यहाँ पे 7 आ रही है। सो 7 हाइट का मैं एक रेक्टेंगल क्रिएट कर लूंगा बिल्कुल सेंटर से, और उसकी विड्थ जो है हमें ज्यादा चाहिए ताकि हम कट करने में प्रॉब्लम ना हो। सो मेन हाइट हमें यहाँ पे रखनी है। सो 7 की हाइट आ रही है हमारे पास, और देन एक और रेक्टेंगल बनाएंगे सेंटर से, बिल्कुल फ्री हैंड बनाइएगा, ठीक है, ताकि आपको वैल्यूज देने में ज्यादा प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ से इसकी हाइट कितनी हो जाएगी 4 mm। सो इसकी भी विड्थ थोड़ी ज्यादा रख लीजिएगा। ओके, सो ये दो मेरे पास प्लेन आ गए हैं। सो यहाँ पे ये वाला स्केच मुझे यहाँ पे चाहिए था, सो मैं इसको क्या करूंगा, यहाँ से रिमूव कर लूंगा और इसे क्लोज कर देंगे। देन यहाँ पे स्केच क्रिएट करेंगे। सो सेम सेंटर से ही चाहिए मुझे। सो विड्थ की प्रॉब्लम नहीं है, मेन हाइट चाहिए हमें। सो 4 mm की हाइट आ रही है, और यहाँ से इसकी विड्थ जो है वो भी हम डिफाइन कर लेते हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट थोड़ी ज़्यादा ही रख लो। सो यहाँ से हमारे पास ये दो स्केचेस आ जाएंगे और इनको हम लॉफ्ट कर लेंगे। सो लॉफ्ट के लिए सबसे पहला फेस हमारे पास ये आ रहा है, सेकंड फेस हमारे पास ये आ रहा है और थर्ड फेस हमारे पास ये आ रहा है। सो इस तरह से आपके पास वन साइड से जो पेन है वो ये बन जाएगा। नाउ इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, इन प्लेन्स को हाइड कर लीजिए आप, और उसके बाद अभी हम क्या करेंगे, यहाँ से कट लगाएंगे। सो कट के लिए हमारे पेन की जो टिप है वो कितनी है, टू एम एम की है, और टोटल डिस्टेंस हमारे पास थर्टी टू एम एम का आ रहा है। क्लियर है। तो अभी हम क्या करेंगे, सो यहाँ से हम टॉप प्लेन ऑन कर लेते हैं।
और टॉप प्लेन पे हम क्या कर लेंगे अभी, सेंटर से वन एम एम की एक लेंथ लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे अभी, यहाँ से लेकर यहाँ तक एक लाइन लेंगे और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से कवर कर लेंगे और देन ये लाइन को ट्रिम कर लेंगे। सेंटर लाइन से हम इसको मूव कर लेंगे, मिरर दिस ऑब्जेक्ट इस तरह से और क्लोज कर देंगे। Sketch, extrude cut through all from both side, okay कर देंगे। सो इस तरह से आपके पास ये टिप क्रिएट हो जाएगी। सो अब यहाँ पे क्या करेंगे, अभी हम अगेन इसकी की बना लेंगे जिसको हमें उसके अंदर फिट करना है। तो अगेन फ्रंट प्लेन और यहाँ से हम क्या कर लेंगे, ये रेक्टेंगल बना लेंगे। दोनों की हाइट आपके पास कितनी आ रही है, टू एम एम इसकी विड्थ आ रही है। ये जो टोटल हाइट आ रही है कितनी आ रही है, ट्वेल्व एम एम आ रही है। और यहाँ से हमारे पास सेंटर लाइन आ रही है फोर, यहाँ से हाइट है इसकी। और यहाँ से हम क्या दे देंगे, फिलेट दे देंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एम की। ओके, क्लोज कर देंगे। सो इस तरह से हमारे पास ये आ जाएगा। अब इसको हम क्या करेंगे, एक्सट्रूड करेंगे फ्रॉम द मिड प्लेन और एक्सट्रूड की हाइट कितनी देंगे, 1.5 एम एम। जितने हमने कट दिया था उतना ही हम एक्सट्रूड देंगे। सो, अब इसको क्या करेंगे, इसको भी सेव कर लेंगे। तो हमारे पास क्या आ रहा है, डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। सो हैंडल आ रहा है स्क्रू ड्राइवर। नाउ अब दोनों को असेंबल कर लेंगे। सो असेंबली में जो हमने करंट पार्ट सेव किए होते हैं वो दोनों हमारे पास यहाँ पे इंस्टेंटली शो हो जाते हैं, हमें इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो यहाँ से हम डायरेक्टली इनको इंपोर्ट करने के बाद असेंबल कर लेंगे। नाउ अब ये असेंबली किस तरह से करेंगे, देखिए सेक्शन हमें चाहिए ताकि हमारे पास ये जो कट है ये इजीली असेंबल हो जाए, ठीक है ना। सो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक प्लेन ले लेंगे फ्रंट प्लेन से एक प्लेन ले लेंगे। सो डिस्टेंस आप क्रिएट करते रहिए। मैं यहाँ पे 100 क्रिएट कर रहा हूँ, 120 क्रिएट कर रहा हूँ। सो 120 मेरे पास यहाँ पे आ रहा है। थोड़ा सा और आगे जाएंगे 123 के अराउंड। सो ये और थोड़ा सा आगे आएगा 124 के अराउंड, 125 के अराउंड ये बिल्कुल सेंटर पे आ जाएगा। सो इसको देखते हैं अभी इस प्लेन की हेल्प से हमें सेक्शन प्लेन चाहिए। सो आप देख सकते हो यहाँ पे ये हमारे पास सेक्शन प्लेन आ चुका है। आप इजीली इसको असेंबल कर सकते हो। सो डाया को डाया के साथ मेट करेंगे इस तरह से, और ये वाली जो की आ रही है इसका ये वाला फेस और इसका ये वाला फेस, सो दोनों साथ में असेंबल हो जाएंगे। सो इस तरह से आपके पास ये आ जाएगा। सो आप देख सकते हैं बिल्कुल ही इजीली असेंबल हो गया। और यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इसको सेक्शन को ऑफ कर सकते हैं। सो इस तरह से आपके पास ये असेंबली क्रिएट हो जाएगी और स्क्रू ड्राइवर कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये ड्राइंग अच्छे से समझ में आ गई होगी। सो किस तरह से आप असेंबली भी कर सकते हो। हालांकि असेंबली हम वो छोटे लेवल पे कर रहे हैं अभी, बट फिर भी इसमें भी आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, जिन्होंने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अ, क्योंकि वीडियोस बनाने में बहुत मेहनत लगती है। सो आपकी हर एक वीडियो जो आप वीडियो देखते हो या लाइक करते हो या सब्सक्राइब करते हो या शेयर करते हो, तो हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे। So keep learning, keep practicing. Thank you so much for watching this video. Thank you so much.